Magnetic field due to circular coil at the axis of coil. सबसे पहली बात तो बेटा एक्सिस क्या होती है, जैसे ये सर्कुलर कॉइल है, ठीक है, ये सर्कुलर कॉइल है तो ये चीज़ कहलाती है इसकी एक्सिस। मैं डायग्राम में बताऊंगा आपको। तो एक्सिस पर अपने को मैग्नेटिक फील्ड निकालना है। एक सर्कुलर करंट कैरिंग कॉइल है, ठीक है, सर्कुलर करंट कॉइल के एक्सिस पर मैग्नेटिक फील्ड अपने को कैलकुलेट करना है। B stand for magnetic field. तो देखो बेटे कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले तो अपन सिचुएशन देख लेते हैं बेटे क्या है। मान लेते हैं ये जो कॉइल है इसमें करंट फ्लो हो रहा है, से जो करंट फ्लो हो रहा है वो आई फ्लो हो रहा है और इसका जो रेडियस है बेटे वो है आर। अब बात आती है बेटे इसकी एक्सिस। तो इस कॉइल की जो एक्सिस है बेटे वो ये वाली क्या कहलाती है, ये होती है इसकी axis. This the axis of coil. और हमें इसकी एक्सिस पर, मतलब यहाँ पर एक जनरल पॉइंट P पर, इस पॉइंट P पर अपने को मैग्नेटिक फील्ड फाइंड आउट करना है। अब देखो बेटे, हम हमेशा की तरह से पहले एक एलिमेंट लेंगे, एलिमेंट के कारण मैग्नेटिक फील्ड निकालेंगे बायो सावर्ट लॉ की इक्वेशन से, फिर उसको प्रॉपर वे में इंटीग्रेट करके आंसर तक पहुंचेंगे, ठीक है। तो बच्चों पॉइंट P पर मैग्नेटिक फील्ड निकालने के लिए मैंने एक एलिमेंट यहाँ पे मान लिया बेटे, एक करंट एलिमेंट ऐसे मान लिया मैंने, से स्मॉल एलिमेंट, ठीक। और इस एलिमेंट से जो पॉइंट P का पोजीशन वेक्टर है वो ये है, ये क्या है इसका पोजीशन वेक्टर, ये the position vector. इसको नॉर्मली अपन लिखते हैं बेटे वेक्टर are से, ठीक है, वेक्टर are से अपन रिप्रेजेंट करते हैं। और जो मैं मैग्नेटिक फील्ड फाइंड आउट करना ना बेटे, उसका जो डिस्टेंस है सेंटर से, वो डिस्टेंस है कितना, x, ठीक है। तो ये अपन ने एज्यूम कर लिया बेटे, ये x, ये r और ये कैपिटल R। अगर ये r है तो बेटे ये भी कैपिटल R ही होगा। हमने क्वेश्चन को और इजी सॉल्व करने के लिए बेटे एक और एलिमेंट यहाँ पे मान लिया, सेम एलिमेंट यहाँ पे कंसिडर किया लाइक this, ठीक। और इस एलिमेंट के कारण जो पोजीशन वेक्टर आया वो भी ऐसा ही होगा। अब बात करते हैं बेटे अपन डायरेक्शन की। तो मैंने आपको बताया था कि magnetic field due to current carrying element, इसका अगर अपन वेक्टर फॉर्म लिखते हैं तो ये होता है mu naught I dl cross R upon 4 pi r cube, mod of r cube.
ये है इसका वेक्टर फॉर्म। और अगर अपन स्केलर फॉर्म की बात करें बेटे तो स्केलर फॉर्म में ये रिजल्ट आता था dB is equal to what, mu naught I dl sine theta upon 4 pi r square. Yes, ये होता था। तो एक तो वेक्टर फॉर्म है और एक स्केलर फॉर्म है। यहाँ पर बच्चों सबसे पहले अपन बात करें मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन की, तो अगर हम यहाँ से देखें बेटे मैग्नेटिक फील्ड की जो डायरेक्शन है वो dl vector के भी परपेंडिकुलर होगी और r vector के भी परपेंडिकुलर होगी, इन दोनों से परपेंडिकुलर होगी। बात समझ में आई? dl के और r के दोनों के परपेंडिकुलर होगी। अगर अपन ये ध्यान रखें कि magnetic field position vector r के परपेंडिकुलर है, क्या है बेटे, पोजीशन वेक्टर r के परपेंडिकुलर है, और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन देखें तो इस वेक्टर के परपेंडिकुलर आनी चाहिए। तो बेटे क्या हो गया, ये डायरेक्शन जो है वो इस तरह से dB, elements के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड आएगा बेटे वो इस तरह से आएगा, पोजीशन से परपेंडिकुलर। तो ये आ गई बेटे डायरेक्शन की बात। Direction of magnetic field will be perpendicular to r। ये जो दोनों पोजीशन वेक्टर बनाए इनसे क्या होगा, आर होगा, क्योंकि ए क्रॉस बी का प्रोडक्ट, ए क्रॉस बी की डायरेक्शन की, जैसे ये ए क्रॉस बी, तो ए क्रॉस बी ये रहा, तो इसकी डायरेक्शन जो है बेटे परपेंडिकुलर होती है आर से भी और dl से भी। तो इसके अकॉर्डिंग अगर अपन ने डायरेक्शन बनाई तो क्या आ जाएगी, इस तरह से आ जाएगी, है ना, पोजीशन वेक्टर से 90 डिग्री पर। अब अपन बात करें बेटे यहाँ पे कि magnetic field due to element निकालते हैं। पहले तो अपन एक सिंगल एलिमेंट का मैग्नेटिक फील्ड, इसमें अपन बात करें बेटे थीटा, ये जो थीटा होता है ये dl और आर का एंगल होता है, angle between the IDL and R। यहाँ पर जो IDL है बेटे वो ऐसा है, देखो ये जो IDL है ना, कॉइल ऐसे मानिए मैंने परपेंडिकुलर, मतलब जो कॉइल का प्लेन है वो इस बोर्ड के प्लेन के परपेंडिकुलर है, तो dl vector ऐसा है और आर वेक्टर ऐसा है। ये चीज़ तो dl vector है और ये आर है, तो अगर आप ये वाला एंगल देखेंगे ना तो ये 90 डिग्री आएगा। एक बार फिर से समझें, ये है dl vector और ये है आर वेक्टर, तो अगर अपन इसको यहाँ से देखें तो ये जो एंगल है ना ये 90 डिग्री आएगा। तो थोड़ा थोड़ा सा यहाँ पर ये 3D picture है, तो dl vector तो है अंदर की तरफ और आर वेक्टर है इधर की तरफ, मतलब जो dl vector है वो तो परपेंडिकुलर टू बोर्ड है और r vector in the board है। तो थीटा क्या हो गया बेटे यहाँ पर 90 डिग्री हो गया। तो अपन इसको और थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकते हैं, तो हमारे पास रिजल्ट आ गया बेटे एलिमेंट के कारण मैग्नेटिक फील्ड का, वो आ गया mu naught I dl sine theta क्या हो गया बेटे, sine, because theta is equal to क्या है 90 डिग्री है, तो mu naught I dl upon 4 pi r square. तो यहाँ तक ये बात अपने पास आ गई। इसको मैं बोल देता हूँ बेटे इक्वेशन नंबर 1। अब हम थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्री यूज़ कर रहे हैं बच्चों, देखिए इधर बहुत छोटी छोटी सी बातें।
सॉल्व करने के लिए मैंने मान लिया से ये वाला एंगल मैंने मान लिया फाई, जनरल एंगल मान लिया फाई। ये अगर फाई है बेटे तो ये 90 माइनस फाई, तो ये वाला एंगल भी क्या होगा बेटे, फाई होगा, ठीक है। इसी तरह से अगर ये एंगल फाई है तो ये भी फाई होगा और ये वाला एंगल क्या होगा बेटे, फाई होगा। तो देखो बेटे ऐसा होने से क्या हो गया, ऐसा होने से ये हो गया बेटे कि ये वाला जो कंपोनेंट आएगा, ये जो कंपोनेंट आया ये आ गया बेटे dB cos phi, और इसका जो कंपोनेंट आएगा वो इधर आएगा, ये आ जाएगा dB sin phi, ठीक। इसी तरह से बेटे ये भी dB cos phi और ये आ जाएगा dB sin phi. यानी कि बेटे इस तरह के यहाँ पर बहुत सारे एलिमेंट्स हैं। ये जो कंपोनेंट है dB cos phi वाले कंपोनेंट तो आपस में कैंसिल हो जाएंगे और ये सारे कंपोनेंट क्या है, ऐड होते जाएंगे। तो मैग्नेटिक फील्ड जो इस पॉइंट पे आएगा वो केवल dB sin phi component के कारण आएगा। तो हम फाइनली यहाँ से इसकी हेल्प से ये कंपोनेंट कैंसिल हो गए तो ये वाले कंपोनेंट सारे समअप हो जाएंगे। तो मैग्नेटिक फील्ड का फाइनल इक्वेशन अपन कैसे लिखेंगे बेटे, magnetic field at the point P is given by 2 dB sin phi। तो ये की इंपॉर्टेंट इक्वेशन बेटे। अब इसको हमें सॉल्व करना है प्रॉपर तरीके से, ठीक। तो देखो नहीं, यहाँ पर हमने वैल्यू रख दिया क्या, dB की वैल्यू ले आते हैं हम। dB की वैल्यू आ गई बेटे mu naught I dl upon 4 pi r square. Sine phi की वैल्यू अगर अपन देखें, देखना बच्चों इधर आओ, साइन फाई इस ट्राइंगल में देख रहा हूँ। साइन फाई क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, ये परपेंडिकुलर या हाइपोटेनस, इस ट्राइंगल के अंदर देखा मैंने तो क्या आ गया बेटे, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस का मतलब हो गया capital R upon small r। अब देखो बेटे ये सारी चीज़ें कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट, ये चीज़ कांस्टेंट, ये कांस्टेंट, ये कांस्टेंट, तो अपन इसको बाहर ले सकते हैं। तो ये आ गया 2 mu naught I r square upon 4 pi r cube, ये आ गया, ये आ गया बेटे integration of dl, integration of dl, और ये है बी। अब बच्चों बस यहाँ पे थोड़ा सा ये समझना है क्योंकि हमने जब डेरिवेशन स्टार्ट किया तो यहाँ पर हमने दो एलिमेंट माने थे। अब ये एलिमेंट का समअप कर रहे हैं। अगर अपन एक एलिमेंट देखें, ये ऐसे ऐसे एलिमेंट माने और दोनों तरफ से अपन स्टार्टिंग कर दें तो कुल मिला के यहाँ पर अपने दो एलिमेंट होने के कारण जो लिमिट आएगी ना dl की, DL vector, DL की जो लिमिट आएगी वो आएगी पाई आर। अगर हम सिंगल एलिमेंट मानते हैं तो सिंगल एलिमेंट के कारण जो DL की लिमिट आती है वो क्या आती, 2 पाई आर आती। चार एलिमेंट मानते हैं तो पाई आर बाय 2 आती। Because हमने यहाँ पे दो एलिमेंट माने हैं तो अगर एक एलिमेंट यहाँ से यहाँ शिफ्ट करेगा तो दूसरा एलिमेंट यहाँ से यहाँ शिफ्ट करेगा अपने आप ही। तो यहाँ पर जो लिमिट लेंगे हम इंटीग्रेशन ऑफ DL का मतलब है छोटे छोटे पार्ट्स को सम अप करना, ठीक है। तो आप चाहे तो ऐसे भी लिख सकते हैं 0 टू पाई are लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो बस अब अपन सॉल्व करते हैं इसको। तो mu naught I r square upon 4 pi r cube into pi r into pi r। तो b is equal to, अच्छा ये आर चल रहा है ना, ये वाला आर ही है, सॉरी। अब ये आ गया बेटे पाई से पाई, तो अब ये कैंसिल हो जाए, यहाँ पे पाई से पाई कैंसिल हो गया और ये आर जो है आर स्क्वायर बन जाएगा बच्चों। तो b is equal to क्या आ गया हमारे पास, 2 mu naught I r square upon 2 r cube। तो इसको अपन इस फॉर्म में लिखना चाहें, इस ट्राइंगल से इधर आइए, अगर हम यहाँ से देखें बेटे तो वेक्टर are को मैं क्या लिख सकता हूँ, root of r square plus x square लिख सकता हूँ, ठीक है। तो देखिए इधर यहाँ पे ये वैल्यू को रखा हमने, तो magnetic field at the axis of coil क्या आ गया बेटे, very important result, mu naught I r square upon 2 of r square plus x square power 3/2। ये तो है बेटे सिंगल टर्न के लिए। अगर बात करें for n turns, for n turn, n turn की बात करें तो बेटे ये सिंपल एन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आ गया हमारे पास mu naught N I r square upon 2 of r square plus x square power 3/2। तो ये रिजल्ट हमें अच्छे से याद रखना है, ठीक। अब अगर अपन देखें बेटे यहाँ पे कुछ छोटे छोटे से पॉइंट्स बता रहा हूँ, स्पेशल पॉइंट देखिए इधर, स्पेशल पॉइंट फर्स्ट। अगर बेटे बात की जाए x बराबर 0, तो x बराबर 0 का मतलब समझे आप, x बराबर 0 का मतलब हो गया सेंटर पे पहुंच गए हम। ये देखो इधर, अगर ये वैल्यू x बराबर 0 रखो तो x बराबर 0 का मतलब बेटे इधर चले तो सेंटर पे पहुंच गए, तो सेंटर ऑफ पर जो है मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगा। x बराबर 0 रखा तो आर स्क्वायर की पावर 3/2, तो आर क्यूब और ऊपर है आर, तो क्या आ जाएगा बेटे b is equal to what, mu naught N I by 2 r, और ये आना ही था सेंटर पे ऐसे होता है। यस, स्पेशल पॉइंट 2 की बात करें बेटे, सेकंड की बात करें कि अगर हम बात करें बेटे x very very greater than r, तो बेटे ये जो फार्मूला है वो किस तरह से कन्वर्ट हो जाएगा, b is equal to, इसको अपन नेग्लेक्ट मान सकते हैं, तो mu naught N I R square upon 2 x cube, ठीक। और अगर हम बात करें बेटे थर्ड पॉइंट की, at x is equal to when x tends to infinity, तो इन्फिनिटी रखा है यहाँ पर, तो b is equal to again क्या आ जाएगा, जीरो, b क्या आ जाएगा, जीरो। यानी कि b की वैल्यू जो मैक्सिमम होती है बेटे वो सेंटर पे होती है और दूर जाने पर क्या डायरेक्ट डिक्रीज होती जाती है। अगर हम तीनों पॉइंट का कंक्लूजन देखें बेटे, सेंटर पे इतना, ज़्यादा डिस्टेंस पर 1/x³ के स्टाइल में चेंज होएगा ये, ठीक है, और इन्फानाइट पर इतना। तो अगर अपन बी एक्स कर्व बनाना चाहें बच्चों तो कैसा बनेगा, देखो बेटे बी एक्स कर्व मतलब B versus distance curve, distance from axis of curve. देखो बेटे एक इंपॉर्टेंट कर्व हम बना रहे हैं, B versus distance from axis, distance from centre. ये डिस्टेंस कहाँ से है बेटे, डिस्टेंस फ्रॉम सेंटर। तो दोनों तरफ बना लेते हैं बेटे, अगर एक्स डायरेक्शन ये माइनस एक्स डायरेक्शन, तो ये जो ग्राफ है बेटे वो कुछ इस तरह से आएगा, यहाँ से स्टार्ट होगा, इन्फिनिटी पे जाके ये जीरो होगा। तो b versus x graph कैसा आएगा, ऐसा आएगा, ठीक है। तो b versus x मतलब b versus distance from centre, ठीक। तो आपको ये छोटी छोटी सी इतनी बातें ध्यान रखनी है बेटे, इस पर कुछ क्वेश्चंस भी कराऊंगा। कुल मिला के आपको ये रिजल्ट पर फोकस करना है, जो डेरिवेशन आया इसका रिजल्ट ही आपको डायरेक्ट ध्यान रखना है अगर कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, ठीक है। तो आप एक काम करो, इसको नोट डाउन करो, फिर इस पर एक दो कुछ क्वेश्चंस मैं करवाता हूँ, ठीक है बच्चों। तो ये रिजल्ट आ गया है बेटे अपने पास, तो रिजल्ट को फोकस करें आप। अच्छा बेटे ये 2 हटा लेना आप यहाँ से, ठीक है ना, ये 2 था ये 4 था, तो यहाँ पर 2 आ गया, तो देख लेना इसको। तो।